नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका RG Smart Class में। आज के इस वीडियो में हम evs के Part 23 पर डिस्कस करने वाले हैं और अगर आप इसके पहले के वीडियोस देखना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, वहां पे जाके आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप मेरे Telegram चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप RG Smart Class की Android App से भी डाउनलोड कर सकते हैं। दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है कि दक्कन का पठार कहाँ स्थित है? तो दक्कन का पठार कहाँ स्थित है? याद रखेंगे दक्कन का जो पठार है वो महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक में स्थित है। अगला प्रश्न है कि छोटा नागपुर का पठार कहाँ स्थित है? तो छोटा नागपुर का जो पठार है वो झारखंड में स्थित है। और जो छोटा नागपुर का पठार है, भारत में जो सर्वाधिक खनिज हैं, भारत में जो सर्वाधिक खनिज हैं वो छोटा नागपुर के पठार में मिलते हैं, ये याद रखेंगे। और इसको भारत का रूर भी कहा जाता है। जो छोटा नागपुर का पठार है इसको भारत का रूर भी कहा जाता है। अब बहुत सारे लोग ये क्वेश्चन पूछते हैं कि सर ये रूर क्या होता है? तो रूर क्या होता है थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं इसके बारे में। देखो, जर्मनी में दो नदियां बहती हैं। जर्मनी जो यूरोप में स्थित एक देश है, वहां पे दो नदियां बहती हैं। एक नदी का नाम नाम है राइन और दूसरी नदी का नाम है रूर। तो जर्मनी में दो नदियां बहती हैं, एक है राइन और दूसरी है रूर। इसके बीच का जो क्षेत्र है तो यहां पर सर्वाधिक खनिज पाए जाते हैं पूरे यूरोप महाद्वीप में। तो इस प्रदेश को रूर प्रदेश कहा जाता है। राइन और रूर नदी के जो बीच का प्रदेश है इसको रूर प्रदेश बोलते हैं और यहां पे सबसे अधिक खनिज मिलते हैं पूरे यूरोप महाद्वीप में। तो इसी से कंपेयर किया गया है भारत में छोटा नागपुर के पठार को, क्योंकि यहां पर भारत में सबसे अधिक खनिज मिलते हैं और इस कारण इसे भारत का रूर कहा जाता है। अगला प्रश्न है, उत्तर भारत में प्रवाहित होने वाली सबसे मुख्य नदी है। तो उत्तर भारत में प्रवाहित होने वाली सबसे मुख्य नदी है गंगा, और गंगा नदी का जो उद्गम स्थल है वो है गोमुख। गंगा नदी का उद्गम स्थल क्या है? गोमुख, जो कि गंगोत्री के नजदीक स्थित है और ये उत्तराखंड राज्य में है। अगला प्रश्न है कि भारत का सबसे विशाल रेगिस्तान थार किस राज्य में स्थित है? तो भारत का जो सबसे विशाल रेगिस्तान है थार, ये राजस्थान में स्थित है। और अगर आपसे पूछें कि विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है, तो विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान है सहारा, जो कि अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। एशिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान है गोबी, जो कि मंगोलिया में स्थित है। और भारत का सबसे बड़ा रान रेगिस्तान थार है, जो कि राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में कितने प्रकार के वन क्षेत्र का विस्तार है? तो भारत में छह तरह के वन क्षेत्र का विस्तार है, याद रखेंगे इसको। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। भारत में 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाले क्षेत्र में किस प्रकार के वनों का विस्तार है? तो भारत में जो 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाला क्षेत्र है, तो यहां पर जो वन पाए जाते हैं वो हैं सदाबहार वन। याद रखेंगे भारत में 200 सेंटीमीटर से अधिक जो वर्षा वाला क्षेत्र है यहां पर सदाबहार वनों का विस्तार है।
अगला प्रश्न है कि भारत में 100 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर तक जो वर्षा वाला क्षेत्र है तो इस क्षेत्र में किस प्रकार के वनों का विस्तार है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा पर्णपाती वन। भारत में 100 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर तक जो वर्षा वाला क्षेत्र है तो यहां पे पर्णपाती वनों का विस्तार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पर्णपाती वनों को और क्या कहा जाता है? तो पर्णपाती वनों को मानसूनी वन कहा जाता है। याद रखेंगे जो पर्णपाती वन है इसे क्या कहा जाता है? तो पर्णपाती वनों को मानसूनी वन भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि भारत में सर्वाधिक वनों वाला राज्य है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, भारत में सर्वाधिक वनों वाला राज्य कौन सा है? तो याद रखेंगे भारत में सर्वाधिक जो वनों वाला राज्य है वो है मध्य प्रदेश। भारत में सबसे अधिक वन कहां पाए जाते हैं, किस राज्य में पाए जाते हैं? तो याद रखेंगे मध्य प्रदेश। भारत में सर्वाधिक वनों वाला राज्य मध्य प्रदेश। और अगर आपसे पूछें कि भारत में सर्वाधिक वन प्रतिशत वाला राज्य कौन सा है, वन प्रतिशत भी पूछ लेते हैं एग्जाम में, ध्यान रखेंगे। तो अगर आपसे पूछें कि वन प्रतिशत वाला राज्य कौन सा है तो आपका आंसर क्या होगा? तो आपका आंसर होगा मिजोरम। याद रखिएगा, अगर सर्वाधिक वनों वाला राज्य पूछते हैं तो फिर आंसर होता है मध्य प्रदेश, सर्वाधिक वन प्रतिशत वाला राज्य पूछेंगे तो फिर आंसर होगा मिजोरम। अगला प्रश्न है, भारत में कितने प्रकार की मृदा का विस्तार है? तो भारत में आठ प्रकार की मृदा का विस्तार है, जिसमें से चार प्रमुख मृदाएं होती हैं। कौन-कौन सी होती हैं? याद रखेंगे, जलोढ़ मृदा, काली मृदा, लाल मृदा और लेटराइट मृदा। तो भारत में अगर पूछें कि टोटल जो मृदा है वो कितने प्रकार की पाई जाती हैं, तो आठ प्रकार की, जिनमें से चार प्रमुख हैं, जलोढ़, काली, लाल और लेटराइट। चलिए आगे इन पे थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। तो भारत के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर किस मृदा का विस्तार है? तो भारत के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर जलोढ़ मृदा का विस्तार है। जलोढ़ मृदा को दोमट मृदा भी कहा जाता है। आपको पता होगा जलोढ़ मृदा को दोमट मृदा भी कहा जाता है। ये दो प्रकार की होती हैं, एक होती है नई, एक होती है पुरानी। तो जो नई जलोढ़ मृदा है, जो नई जलोढ़ मृदा है उसको बोलते हैं खादर, और जो पुरानी जलोढ़ मृदा है उसको क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं बांगर। ये भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि काली मिट्टी का निर्माण किन चट्टानों के द्वारा हुआ है? तो काली मिट्टी का निर्माण हुआ है बेसाल्ट चट्टानों के द्वारा। बेसाल्ट चट्टानों के टूटने फूटने से काली मिट्टी का निर्माण होता है। काली मिट्टी को और क्या कहा जाता है? तो काली मिट्टी को रेगुर मृदा भी कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काली मिट्टी जो है इसको रेगुर मृदा भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि कपास की कृषि के लिए, कपास की कृषि के लिए कौन सी मिट्टी सबसे उपयुक्त होती है? तो कपास की कृषि के लिए सबसे उपयुक्त जो मृदा है वो है काली मृदा। याद रखेंगे कपास की कृषि के लिए सबसे जो उपयुक्त मृदा है वो है काली मृदा। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी किस राज्य में कहा जाता है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी किस राज्य में कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी महाराष्ट्र में कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि काली मिट्टी में किन तत्वों की कमी होती है? तो काली मिट्टी में किन तत्वों की कमी होती है? तो इसमें जीवांश यानी कि ह्यूमस और फास्फोरस की कमी होती है। याद रखेंगे काली मिट्टी में जीवांश एवं फास्फोरस की कमी होती है।
अगला प्रश्न है कि प्रायद्वीपीय भारत, प्रायद्वीपीय भारत में किस मृदा का सर्वाधिक विस्तार है? तो प्रायद्वीपीय भारत में लाल मृदा का सर्वाधिक विस्तार है। अब ये प्रायद्वीपीय जो वर्ड है ये होता क्या है, इसको भी थोड़ा सा समझ लें। तो देखो, जमीन का कोई ऐसा टुकड़ा जो चारों तरफ पानी से घिरा हो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? उसको हम लोग बोलते हैं द्वीप। जो चारों तरफ से घिरा हुआ जमीन का कोई टुकड़ा है उसको बोलते हैं द्वीप। और जो तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ जमीन का टुकड़ा होता है, जिसके एक तरफ जमीन हो तीन तरफ पानी हो, उसको हम लोग बोलते हैं प्रायद्वीप। उसको हम लोग क्या बोलते हैं? प्रायद्वीप। तो जो दक्षिण भारत है वो तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ है। एक तरफ पूरब में बंगाल की खाड़ी है, पश्चिम में अरब सागर है, दक्षिण में हिंद महासागर है, तो उसको प्रायद्वीपीय भारत भी कहा जाता है। तो प्रायद्वीपीय भारत में किस मृदा का सर्वाधिक विस्तार है? याद रखेंगे लाल मृदा का। अगला प्रश्न है कि लाल मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में है? अगर राज्य पूछें तो राज्य है आपका तमिलनाडु। ठीक है, लाल मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार जो है किस राज्य में है? याद रखेंगे तमिलनाडु में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोटे अनाज की कृषि के लिए कौन सी मृदा सबसे अधिक उपयुक्त है? तो मोटे अनाज की कृषि के लिए सबसे उपयुक्त मृदा है लाल मृदा। जी हाँ, याद रखेंगे मोटे अनाज जो हैं उनकी कृषि के लिए जो सबसे उपयुक्त मृदा है वो है लाल मृदा। अगला प्रश्न है कि तटीय भारत में किस मृदा का सर्वाधिक विस्तार है? तो तटीय जो भारत है तो वहां पे लैटराइट मृदा का सर्वाधिक विस्तार है। जो आपका तटीय भारत है, इसके अलावा जो आपका पूर्वोत्तर भारत का कुछ क्षेत्र है तो वहां पे जो लैटराइट मिट्टी है ये अधिक मात्रा में पाई जाती है। अगला प्रश्न है कि लैटराइट मृदा किसकी कृषि के लिए सबसे उपयुक्त होती है? तो लैटराइट मृदा जो है ये चाय और कॉफी की कृषि के लिए सबसे अधिक उपयुक्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लैटराइट मृदा का सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में है? तो लैटराइट मृदा का जो सर्वाधिक विस्तार है वो है केरल में। और आपको पता होगा भारत में जो साइलेंट वैली है जो कि अपनी जैव विविधता के लिए काफी प्रसिद्ध है, तो वो भी केरल में ही स्थित है। याद रखेंगे साइलेंट वैली कहां स्थित है? केरल में स्थित है। अगला प्रश्न देखिए, पर्वतीय मृदा में किन तत्वों की अधिकता होती है? जो आपकी पर्वतीय मृदा है उसमें किन तत्वों की अधिकता होती है? तो याद रखेंगे जीवांश एवं नाइट्रोजन। पर्वतीय मृदा में जीवांश एवं नाइट्रोजन की अधिकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पर्वतीय मृदा किसकी कृषि के लिए सबसे उपयुक्त होती है? तो पर्वतीय जो मृदा है वो सेब और केसर की खेती के लिए सबसे उपयुक्त होती है। केसर के उत्पादन में जम्मू कश्मीर जो है वो पहले स्थान पर है। आपको पता होगा केसर का जो सर्वाधिक उत्पादन है वो जम्मू कश्मीर करता है। आगे बढ़ते हैं, मरुस्थलीय मृदा का सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में है? तो मरुस्थलीय मृदा का जो सर्वाधिक विस्तार है वो राजस्थान में है। जी हाँ, याद रखेंगे मरुस्थलीय मृदा का सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में है, याद कर लीजिए राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस मृदा में खनिज लवणों की अधिकता होती है? तो ऐसी कौन सी मृदा है जिसमें खनिज लवणों की अधिकता होती है? तो उसका सही आंसर हो जाएगा मरुस्थलीय मृदा। जो रेगिस्तान में पाई जाने वाली मृदा है तो उसमें सर्वाधिक मात्रा में खनिज लवण यानी कि मिनरल्स पाए जाते हैं।
अगला प्रश्न है कि भारत में दलदली एवं शुष्क क्षेत्रों में किस मृदा का विस्तार है? तो भारत में दलदली एवं शुष्क क्षेत्रों में लवणीय मृदा का विस्तार है। अगला प्रश्न है कि हिमालय की तराई एवं डेल्टाई क्षेत्र में किस मृदा का विस्तार है? तो हिमालय का जो तराई क्षेत्र है, इसके अलावा जो डेल्टाई क्षेत्र है, तो वहां पे जैव मृदा का अधिक विस्तार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैंग्रोव वनस्पति का सर्वाधिक विस्तार किस मृदा में होता है? मैंग्रोव वनस्पति का सर्वाधिक विस्तार जो है ये होता है जैव मृदा में। और याद रखेंगे कि मैंग्रोव वनस्पति को ज्वारीय वनस्पति भी कहा जाता है। भारत में आपने सुंदरवन का डेल्टा सुना होगा, तो भारत में जो सुंदरवन का डेल्टा है, भारत में जो सुंदरवन का डेल्टा है, याद रखेंगे वहां पर सर्वाधिक मात्रा में जो है वो मैंग्रोव वन पाए जाते हैं। और सुंदरवन का डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है, जिसका निर्माण गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियां मिलकर करती हैं। अगला प्रश्न है कि गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? तो गेहूं का जो सर्वाधिक उत्पादन है ये होता है उत्तर प्रदेश में। और अगर आपसे पूछा जाए कि चावल का सर्वाधिक उत्पादन कहां पे होता है, तो चावल का जो सर्वाधिक उत्पादन है वो होता है पश्चिम बंगाल में। चलिए, तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप मेरे Telegram चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर जो RG Smart Class के एंड्रॉयड एप्लीकेशन है वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में Android App का भी लिंक दिया हुआ है, तो गूगल प्ले स्टोर पर जाकर आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए, कल मैंने आपसे प्रश्न पूछा था कि राष्ट्रीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ स्थित है, तो इसका सही आंसर है भोपाल। राष्ट्रीय वन प्रबंधन संस्थान जो है ये कहाँ स्थित है? भोपाल में स्थित है। बढ़ते हैं आज के प्रश्न की तरफ। आज का प्रश्न है कि विश्व में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान, तो विश्व में सर्वाधिक वर्षा वाला जो स्थान है वो कौन सा है? अगर आपको इस प्रश्न का उत्तर पता हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो आज के लिए इतना ही, देखते रहिए RG Smart Class। और हाँ, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा, ताकि इस तरह के और वीडियोस हम बनाते रहें। तो आज के लिए इतना ही, देखते रहिए RG Smart Class। Thank you.